नीट परिक्षा मुद्दे पर संसत सत्र के पहली दिन खूब हंगामा हुआ बता दें कि लोग सभा में प्रश्नकाल की दोरान अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष ने परिक्षाओं में पेपर लीग पर खूब सवाल दागे तो लोग सभ में नेता विपक्ष राहुल गांदी ने कहा कि देश में लाखों चात्र से परिशान हैं आपको बता दें कि इस मुद्दे से रिलेटेट राहुल गांदी और अखिलेश यादर ने कई सवाल भी पूछे इसके साथ ही सरकार पर निशाना साधा नीट टू पेपर लीग का म बनाए लेकिन पेपर लीग का रिकॉर्ड जरूरी है सरकार बनाएगी अद्देश मुद्धे मुझे इसके बैक्राउंड में नहीं जाना है कि कब कैसे किस संस्था को बनाए गया है पूरे देश के चात इस पे आंदूलित थे लगातार अखवार और सी बी आई की जाज के बाद चीजें सामने आ रहे हैं लोग पकड़े जा रहे हैं जेल भेजे जा रहे हैं मैं अद्धेश मौदे आपके माद्यम से पूछना चाहता हूँ मंती जी से क्या सेंटर वाइज जिन बच्चों को सबसे ज़्यादा नम्मर मिले हैं क्या उसकी सूची जारी करेंगे तीस हजार सीटें जहां हैं कई सेंटर अद्धेश मौदे ऐसे हैं जहां दो हजार ड़ाई जार बच्चे पास हो गए हैं सरकाजी सीटें तीस हजार हैं कई सेंटर में दो हजार से ज़्यादे पास हो गए कई प्रदेश के ऐसी जगह हैं जहां पर कुछ सेंटर से 600 से 650 से जादे सबसे जादे नम्मर है और अगर वो संसा इतनी कर्डिबल थी तो अदेश मोदे जिन सेंटर्स पर ये परिक्षा हुई उन सेंटर्स का इंट्रसक्चर क्या था क्या मंत्री जी ने जानकारी की थी इस its obvious to the whole country that there is a very serious problem in our examination system this is not just a question of need it is in all the major examinations now the minister has blamed everybody except himself right i don't frankly i don't even think he understands the fundamentals of what is going on here और स्ब्सक्राइब करें Daman Alain, Mr. आराहूं, Sir. Sir, यह मैं question को अजना पूछता है, यह, the issue is that there are millions of students in this country who are extremely concerned at what is going on and who are convinced that the Indian examination system is a fraud. that is what is at stake here millions of people believe that if you are rich if you are rich if you are rich and if you have money you can buy the Indian examination system and by the way and this is the same feeling that the people in the opposition have and that is why we are asking some very simple questions to honourable minister number one as this is a systemic issue what exactly are you doing to fix this issue at a systemic level yes